सिर्फ दो स्टेप फॉलो करके आप अपनी glowing skin की डिज़ायर को पूरा कर सकते हो। ये ना केवल आपके चेहरे के ऊपर ग्लो लेकर आएगा, बल्कि आपके चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करेगा। अगर आपकी स्किन के सेल्स डैमेज हो चुके हैं तो ये उसको भी रिपेयर करेगा, आपकी स्किन को सुपर सॉफ्ट बनाएगा, ऐसी स्किन कर देगा जैसे बच्चों की स्किन होती है, प्लम्पी हो जाएगी, सप्पल हो जाएगी आपकी स्किन। तो देरी के बिना बढ़ते हैं अपनी इस रेमेडी की तरफ। इस रेमेडी को बनाने से पहले आप सभी को अपना एक छोटा सा परिचय दे दूं। मेरा नाम है SUNITA SAINI और इस चैनल का नाम है Beauty With Nature By SUNITA SAINI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए, देखिए फ्रेंड, छोटा सा टुकड़ा आलू का, कच्चा आलू है ये। इसको अच्छे तरीके से वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको इसमें कट लगाने हैं ताकि इसका जूस बाहर आ जाए। हमें यहाँ पर इसका जूस चाहिए, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ बूंदे नींबू के रस की, ठीक है जी। अगर आपको नींबू का रस सूट नहीं करता तो आप यहाँ पर टमाटर का रस ऐड कर लीजिए। अगर आपको टमाटर का रस भी सूट नहीं करता तो आप यहाँ पर कुछ बूंदें चुकंदर यानी कि बीट रूट की बीट रूट के रस की ऐड कर लीजिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चुटकी भर कस्तूरी हल्दी। फ्रेंड, चुटकी भर ही लेना, आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल ज़रा सी नोक के बराबर ली है। अगर आपने हल्दी ज़्यादा ले ली तो आपके चेहरे के ऊपर ना पीलापन आ जाएगा, इसलिए आप हल्दी की मात्रा का पूरा ध्यान रखिए। फ्रेंड्स, मैं डायरेक्ट ही फर्स्ट स्टेप को फॉलो कर रही हूँ क्योंकि इस समय मेरे फेस के ऊपर कुछ भी नहीं लगा था, फेस को वॉश किया था, उसके बाद ही मैं रेमेडी का इस्तेमाल कर रही हूँ। लेकिन अगर आप बाहर से आए थे या आपके चेहरे के ऊपर मेकअप वगैरह लगा था तो आप इस स्टेप को फॉलो करने से पहले अपने फेस को अपने किसी फेवरेट फेस वॉश से पहले वॉश कीजिए, उसके बाद ही इस स्टेप को फॉलो कीजिए। फ्रेंड्स, कच्चे आलू में ब्लीच प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसीलिए ये हमारे चेहरे के ऊपर ब्लीच की तरह काम करता है, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है। फ्रेंड्स, यहाँ कई लोगों का ये भी क्वेश्चन होता है कि क्या ये हमारे बालों को भी ब्लीच करेगा, यानी कि हमारे बालों का कलर चेंज हो जाएगा अगर हम इस स्टेप को फॉलो करेंगे? नहीं, ये आपकी स्किन को ब्लीच करेगा, बालों के रंग को नहीं बदलेगा। स्किन को ब्लीच करने का मतलब है स्किन टोन लाइट होने लग जाएगी, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करेगा, हमारे चेहरे के कालेपन को दूर भगाएगा। अगर चेहरे के ऊपर डार्क डार्क पैचेस बन गए हैं, यानी कि काले काले से निशान बन गए हैं, तो ये उसको रिमूव करेगा। और जो हमने इसमें नींबू का रस ऐड किया है, नींबू के रस में भी ब्लीच प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसलिए वो ये भी हमारे रंग को साफ़ करेगा, दाग धब्बों को लाइट करेगा। हल्दी हमारे रंग को निखारती है, सदियों से ही हमारी सुंदरता को निखारने के लिए हल्दी का इस्तेमाल किया जाता रहा है।
ये भी चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करने के लिए पूरी तरह से सक्षम है। बस आपने हल्दी की मात्रा का ध्यान रखना होता है। दो मिनट आपने मसाज कर ली, अब आपने अपने फेस को वॉश नहीं करना। फ्रेंड्स, मसाज करते करते इसका रस ख़त्म हो जाता है तो आपने दोबारा इसको नाइफ से गोद लेना है या फोक की हेल्प से गोद लेना है ताकि इसका जूस अच्छे तरीके से बाहर आ जाए और आप इसको फिर से रब करना स्टार्ट कर दो। सिर्फ आपने मसाज करनी है दो मिनट और लाइट हैंड से। ठीक है जी, देखिए मुझे भी मसाज करते हुए दो मिनट हो गए। अब हम अपना Face Pack बना लेते हैं। Face Pack बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक चम्मच गेहूं का आटा। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूंगी कुछ बूंदे नींबू के रस की। फ्रेंड्स, यहाँ पर वही बात सेम, अगर आपको नींबू का रस सूट नहीं करता तो आप यहाँ टमाटर का रस ऐड कर सकते हो। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूंगी चार से पाँच बूंदे नारियल के तेल की। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप नारियल के तेल को स्किप कर दीजिए। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूंगी आधा चम्मच के करीब हनी। हनी हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज़ करेगा, हमारी स्किन को सॉफ्ट बना देता है। ये एंटी, इसके अंदर एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, इसीलिए ये हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासों को भी आने से रोकता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच के करीब दही। दही हमारे स्किन के ऊपर एंटी एजिंग का काम करेगा। दही भी हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, हमारे चेहरे के ऊपर एक नमी को बनाए रखता है, जिससे हमारे चेहरे के ऊपर रिंकल्स और फाइन लाइंस देरी से आएंगी। देखिए फ्रेंड्स, रेमेडी बिल्कुल रेडी है। अब हमने इसको अपने फेस के ऊपर लगा लेना है। इसमें हमने जो गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है, गेहूं का आटा स्किन के डैमेज सेल्स को रिपेयर करता है, सनबर्न को ठीक करता है। ये हमारे चेहरे के ऊपर एक प्रोटेक्शन की लेयर बना देता है, जिससे सूरज की धूप की वजह से हमारी स्किन डैमेज नहीं हो पाती। फ्रेंड्स, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने सनस्क्रीन नहीं लगाना। फ्रेंड्स, यहाँ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और, और इसके साथ साथ ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस सिटी से मेरी वीडियो देखते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का बेनिफिट उठा पाएँ। फ्रेंड्स, इस रेमेडी का इस्तेमाल हर स्किन टाइप के लोग कर सकते हैं। जिन लोगों को नहीं पता कि ये रेमेडी उनको सूट करेगी या नहीं करेगी तो वो पैच टेस्ट करके देखें, उसके बाद ही इस्तेमाल करें। ठीक है जी, आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल हफ्ते में तीन बार करना है। पंद्रह मिनट इसको अपने फेस के ऊपर छोड़ना है और उसके बाद सादे पानी से वॉश कर लेना है। देखिए, मैंने भी Face Pack लगा लिया है। अब मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। फ्रेंड्स देखिए, पंद्रह मिनट हो गए, मैं अपने फेस को साफ़ करके दिखाती हूँ, आप रिज़ल्ट देखिए। देखिए, वाव, बहुत ही प्यारा रिज़ल्ट आया है।
अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। फेस को वॉश करने के बाद फ्रेंड्स रिज़ल्ट देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत रिज़ल्ट आया है। अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी नारियल और दूध की क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप भी फेस को वॉश करने के बाद अपनी स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर किया कीजिए, ताकि आपने जो Face Pack लगाया है उसके सभी गुण, उसकी सभी क्वालिटी आपकी स्किन के अंदर लॉक हो पाए और आपको आपके Face Pack के पूरे बेनिफिट मिलें। ठीक है जी, तो आप भी इन दो सिंपल से स्टेप को फॉलो करके अपनी स्किन को ग्लोइंग बनाएं, चमकदार बनाएं। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।